हे एवरीवन, welcome और welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम प्लेन कुर्ती से एक डिज़ाइनर कुर्ती बनाएंगे। तो इस कुर्ती को बनाने के लिए मैंने नेट का फैब्रिक लिया है। आप चाहें तो जॉर्जेट या कॉटन का फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं। कुर्ती के फ्रंट पार्ट को मैंने राउंड नेक के साथ वी शेप में कट कर लिया है और कुर्ती के बैक पार्ट को भी हम हाफ इंच की डेप्थ में कट कर लेंगे। इसके बाद मैंने नोटबुक के कुछ पुराने पेज को लिया है। इन पेज को हम आपस में इस तरीके से चिपकाएंगे। इस तरीके से जितनी हमारी कुर्ती की लंबाई है उतनी लंबाई में हम इन पेजों को आपस में चिपका लेंगे। आप चाहें तो न्यूज़पेपर या चार्ट का यूज़ भी कर सकते हैं। इसके बाद कुर्ती के फ्रंट पार्ट को हम इसके ऊपर फैला देंगे और इसके चारों किनारों पर इस तरीके से फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इसे चिपका लेंगे। और जब ये चिपकाने के बाद अच्छे से सूख जाएगा तब हम चारों तरफ से एक्स्ट्रा पेपर की कटिंग करके इसे निकाल लेंगे। सेम इसी तरीके से दोनों स्लीव्स पर भी हमने पेपर को इस तरीके से चिपका लेना है। इसके बाद हम सीधी लाइनों को ड्रॉ करेंगे पूरी स्लीव के ऊपर और जो हमारी कुर्ती का फ्रंट पार्ट है उसके ऊपर हम इस तरीके से सीधी लाइनों को खींचेंगे। इन सीधी लाइनों के बीच में हम एक एक इंच का गैप रखते जाएंगे और इस तरीके से अपनी दोनों स्लीव्स और कुर्ती के फ्रंट पार्ट पर इस तरीके से सीधी लाइंस को ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद मैंने ये सफ़ेद सिल्क थ्रेड लिया है, इसे हम नॉर्मल मशीन में ऊपर की तरफ सेट कर देंगे। नीचे की तरफ हमने सिंपल धागे को रखा है और अब हम जितनी भी हमने सीधी लाइनें खींची है इन सभी लाइनों के ऊपर इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल हमने नॉर्मल सिलाई लगानी है। देखिए हमने सभी लाइंस पर सीधी सिलाई लगा ली है और अब फैब्रिक ग्लू की हेल्प से ये मैंने सफ़ेद मिनी सितारे लिए हैं। इन सितारों को हम इस तरीके से आमने सामने करते हुए चिपका लेंगे। दोनों स्लीव्स हमारी कुर्ती के फ्रंट पार्ट पर हम इन सितारों को इस तरीके से आमने सामने करते हुए अल्टरनेट सीक्वेंस में चिपका लेंगे। एक बार ये अच्छे से सूख जाएंगे तब हम न्यूज़पेपर को हटा लेंगे। तो ये देखिए हमने न्यूज़पेपर को हटा लिया है। स्लीव्स के नीचे से हमने मुड़ाई भी कर ली है। अब हम नीचे से तीन इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरीके से तीन इंच पे हम सीधी लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। इसके ऊपर हम एक और तीन इंच पे सीधी लाइन को ड्रॉ करेंगे। और ये मैंने नेट के फैब्रिक की ही पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई है ढाई इंच है। इस पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसे पेन की हेल्प से सीधा कर लेंगे। सीधी पट्टी को हम इस तरीके से सिलाई वाले पार्ट को हम सेंटर में रखेंगे और इसके ऊपर हम जो सिलाई है इसके ऊपर हम एक मोटी सिलाई लगाएंगे, कच्ची सिलाई लगाएंगे और इसके एक धागे को पकड़ के हम इस तरीके से खींचते हुए पूरी पट्टी के ऊपर हम गैदरिंग कर लेंगे और इस पट्टी को हम अपने स्लीव पे अटैच कर लेंगे। इसके अलावा हमने जो तीन तीन इंच के दो निशान लगाए हैं उनके ऊपर भी इस पट्टी को सिलाई लगा के अटैच कर लेंगे और कच्ची सिलाई को हम इस तरीके से खोल के निकाल देंगे। इसके बाद मैंने लाइनिंग का फैब्रिक लिया है जिसकी लंबाई अठारह इंच है। इस फैब्रिक को हम नीचे की तरफ से डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से हमने नीचे की तरफ से सिलाई लगा ली है। अब अपनी कुर्ती के फ्रंट पार्ट को हम इस तरीके से रखेंगे और चारों तरफ से फैब्रिक ग्लू की हेल्प से हम इसे लाइनिंग वाले कपड़े से चिपका देंगे और जब ये सूख जाएगा तब हम इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक की इस तरीके से कटिंग कर लेंगे।
लाइनिंग के फैब्रिक का ही मैंने एक पीस और लिया है। इसे हम अपने we cut पे इस तरीके से रखेंगे और पेन से वी शेप का निशान लगाएँगे और इसे कटिंग करके निकाल देंगे। इसके बाद हम एक्स्ट्रा फैब्रिक की इस तरीके से कटिंग कर लेंगे और इस वी को हम इस तरीके से अपने नेक पे रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम छोटे छोटे कट्स लगाएँगे और इस फैब्रिक को हम पीछे की तरफ़ पलट देंगे इस तरीके से और सिलाई लगाकर हम अपना गला बना लेंगे। अब हम दोबारा एक गैदरिंग के लिए पट्टी तैयार करेंगे। इस पट्टी की चौड़ाई मैंने दो इंच रखी है। इस पर हम सिलाई लगा के इसे सीधा करेंगे और सिलाई वाले हिस्से पर दोबारा एक मोटी सिलाई लगा के इसमें गैदरिंग कर लेंगे। अपनी कुर्ती के फ्रंट और बैक दोनों पार्ट को मैंने स्टिच कर लिया है और बाकी का बचा हुआ हम गला बनाएँगे। इसके लिए हमने जो गैदरिंग की पट्टी तैयार की है, इस पट्टी के एक साइड पे हमने सिलाई लगा ली है फोल्ड करते हुए और इस फोल्डिंग साइड से ही हम इसे इस तरीके से रखेंगे और गले के चारों तरफ़ घुमाते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद हम इसे इस तरीके से अंदर की तरफ़ पलटते हुए एक टॉप स्टिच लगाएँगे ताकि ये जो कॉलर है हमारी ये अच्छे से बैठ जाए। के बाद स्लीव्स लगाकर हम अपनी कुर्ती को स्टिच करके तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए हमारी कुर्ती बनके तैयार हो चुकी है। सो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bless you.